दोस्तों, इस वीडियो में हम HDFC Paytm credit card का डिस्कशन करेंगे। अब इस वीडियो में हम इस HDFC Paytm credit card के सारे फीचर्स को तो देखेंगे ही, साथ में इसके अलावा पेटीएम के दो और ऐसे क्रेडिट कार्ड्स हैं जो मार्केट में बहुत ज़्यादा चलते हैं, उन क्रेडिट कार्ड्स का भी कंपैरिजन करेंगे। देखो, सबसे पहले ये जो HDFC Paytm credit card है, ये तो आता है वीज़ा, ठीक है, ये है वीज़ा क्रेडिट, मतलब एक तरह से वीज़ा फॉर्मेट में आता है। दूसरा है जो दो दूसरे क्रेडिट कार्ड हैं, उनमें पहला है एसबीआई का पेटीएम रूपे क्रेडिट कार्ड और दूसरा है एसबीआई का ही पेटीएम सेलेक्ट credit card, ठीक है। ये साथ में दो और क्रेडिट कार्ड्स हैं, इनको भी हम साथ में लेके चलेंगे। लेकिन सबसे पहले हम एक बार इसके सारे फीचर्स को देख लेते हैं, फिर ये देखेंगे लास्ट में कि ये एसबीआई वाले जो दो क्रेडिट कार्ड्स हैं ये क्या-क्या फीचर्स देखते हैं, फिर हम कंपैरिजन करेंगे, फिर आप देखना कि आपके लिए कौन सा क्रेडिट कार्ड इन तीनों में से ज़्यादा बेटर है, ठीक है। अब यहाँ पे जो HDFC Paytm credit card है, इसके फीचर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले ये बोलता है कि आपको तीन परसेंट का कैशबैक मिलेगा अगर आप पेटीएम की ऐप इंस्टॉल करते हो और इस क्रेडिट कार्ड से अगर आप खर्चा करते हो, पहला तो रिचार्ज पे, दूसरा यूटिलिटी बिल पेमेंट पे, तीसरा मूवीज पे और चौथा मिनी ऐप। अब ये मिनी ऐप क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। ये जब आप पेटीएम मिनी ऐप, पेटीएम पे जाके मिनी ऐप सर्च करोगे ना, तो यहाँ पे बहुत सारी ऐप्स दिखाएगा ये, ठीक है। ये सारी की सारी ऐप्स दिखाने लगेगा, ठीक है। ये सारी ऐप पेटीएम बोलते हैं कि ये आप अलग से इंस्टॉल मत करो, ये आप पेटीएम खोलो, पेटीएम के मिनी ऐप वाले सेक्शन में आओ, यहीं से ही इन ऐप्स को ओपन कर लो और इनसे खर्चा वर्चा करो, आपको सीधा सीधा तीन परसेंट का हम कैशबैक देंगे। अब फायदा ये है, पेटीएम बोलते हैं क्यों अलग से ऐप, ऐप इंस्टॉल करोगे, ये वाली अलग से अपने फ़ोन की स्टोरेज भरोगे। बढ़िया ये है ना कि पेटीएम को ही डाउनलोड करो, यहीं से इन ऐप को खोलो और अपना कैशबैक कमाओ। अच्छा जी, तीन परसेंट का कैशबैक मिल रहा है, आप आराम से पैसा बचा सकते हो। देखो रिचार्ज विचार्ज आपको हर महीने कराना है, यूटिलिटी पे बिल will आपने हर महीने भरने हैं, मूवीज़ वूवीज़ आप बुक कर सकते हो और मिनी ऐप मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है जी। अब लेकिन इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है इस वाले फीचर की कि ज़्यादा से ज़्यादा आप महीने में पाँच सौ रुपये का ही कैशबैक ले सकते हो। अब पाँच सौ का कैशबैक कब मिलेगा? जब आप सोलह हज़ार छः सौ छियासठ का खर्चा करोगे तभी तो तीन परसेंट के हिसाब से आपको पाँच सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा। यानी आप कैसे भी कह लो कि महीने में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि महीने में आप ज़्यादा से ज़्यादा सोलह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये खर्च करोगे तभी आपको इस फीचर का मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा, ठीक है जी। इसके अलावा इसका जो दूसरा फीचर है वो ये बोलता है कि आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा अगर आप पेटीएम पे जाके कोई भी दूसरी स्पेंडिंग करते हो, यानी इन चार को छोड़ दो, इसके अलावा पेटीएम पे अगर आप कुछ भी खर्चा करते हो तो आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अच्छा जी, इसके अलावा आप वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा अगर आप रिटेल पे कुछ भी खर्चा करते हो इस क्रेडिट कार्ड से, तो फिर आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। ये जो दो परसेंट का आपको कैशबैक मिल रहा है ना पेटीएम पे कुछ भी खर्चा करने पे, इसकी भी टर्म एंड कंडीशन यही है कि आपको महीने में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ रुपये का ही कैशबैक मिलेगा। और ये जो नीचे वन परसेंट का कैशबैक आपको लिखा हुआ है कि रिटेल पे वन परसेंट कैशबैक मिलेगा, इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि महीने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फिर एक हज़ार रुपये का ही कैशबैक मिलेगा। ये इसकी टर्म्स एंड कंडीशन है। यहाँ पे मैंने आपको साइड में स्क्रीनशॉट भी लगा दिए हैं, ये मिनी ऐप का स्क्रीनशॉट हो गया। पेटीएम ऐप खोलोगे तो वहाँ पे रिचार्ज वाले सेक्शन में आपको ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी, मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच रिचार्ज, ये सारी चीज़ें।
फ्लाइट, ये जो टिकट बुक करनी है आपको, यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे पेटीएम पे। और यही ऐसे अगर मान लो आपको बिल भरने हैं तो ये इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सारे के सारे, तो ये पेटीएम ऐप आप यूज़ करते ही हो, ये सारे के सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिल जाएंगी, ठीक है जी। अब इसके अलावा ये बोलते हैं कि कोई भी कैशबैक आपको नहीं मिलेगा अगर आप वॉलेट लोड करते हो, यानी पता लगे आपने इस credit card से पैसा पेटीएम के वॉलेट में डाल दिया और आप बोल रहे हो कि लाओ कैशबैक, कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। फ्यूल पे अगर आप कोई खर्चा करते हो तो कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। अगर मान लो कोई भी आपने सामान खरीदा, पेटीएम से ही भले खरीदा, लेकिन उस सामान की आपने ईएमआई बना ली, तब भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। और इसके अलावा अगर आप मान लीजिए पेटीएम को यूज़ करके अपने रेंट की पेमेंट करते हो, यानी आपने अपने ओनर को रेंट भेजते हो, तो भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। या फिर अगर कोई सरकार से रिलेटेड, गवर्नमेंट से रिलेटेड अगर कोई भी एक्सपेंस करते हो तब भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, ठीक है जी। इसके अलावा इसका दूसरा फीचर ये है कि ये welcome benefit के तौर पे ना आपको पेटीएम फर्स्ट की पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप देता है। अब ये पेटीएम फर्स्ट क्या है, देखो यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया। ये पेटीएम फर्स्ट पे जब आप जाओगे ना, नीचे देखो लिखा हुआ है बाय मेंबरशिप। ये छः महीनों की मेंबरशिप आपको आठ सौ निन्यानवे रुपये में मिलती है। यानी अगर आपके पास ये credit card नहीं है और वैसे ही आप पेटीएम ऐप को इंस्टॉल करते हो और आप कहते हो कि मेरे को पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप खरीदनी है, तो छः महीनों के लिए ये मेंबरशिप वैसे आपको आठ सौ निन्यानवे रुपये की मिलती। लेकिन अगर आपने ये credit card ले लिया जिसकी फ़ीस सिर्फ आपको पाँच सौ रुपये साल भर के लिए देनी है, ये आपने credit card ले लिया एचडीएफसी का, तो यहाँ पे आपको जो मेंबरशिप है पेटीएम फर्स्ट की, ये एक साल के लिए मिल जाएगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो एक तरह से ये मान लो छः महीनों की आठ सौ निन्यानवे रुपये है, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर लो तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अठारह सौ रुपये हो गए। ये अठारह सौ रुपये वैसे आपको पे करने पड़ते अगर आप एक साल की पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप लेते, लेकिन ये credit card आपने क्योंकि ले लिया है तो आपको एक साल की पेटीएम फर्स्ट की जो मेंबरशिप है वो मिल जाएगी, ठीक है जी। अच्छा, अब यहाँ पे इसकी जो टर्म एंड कंडीशन वो ये है कि आपकी जो ये मेंबरशिप है, जो पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप है, ये तभी एक्टिवेट होएगी जब मान लो आपके पास ये credit card आ गया, ठीक है। ये credit card आपका एक्टिवेट हो गया। ये credit card एक्टिवेट होने के बाद जब आप पहली ट्रांजेक्शन करोगे ना, तभी आपकी पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप एक्टिवेट होएगी, ठीक है जी। इसके अलावा मिनिमम ट्रांजेक्शन आपकी सौ रुपये की होनी चाहिए, तभी आपके कैशबैक्स मिलेंगे। पीछे जो हमने सारे कैशबैक देखे हैं ना, वो कैशबैक तभी मिलेगा जो भी मैंने तीन परसेंट, दो, वो दो परसेंट, वन परसेंट हमने देखा, तो मिनिमम ट्रांजेक्शन सौ रुपये की होनी ज़रूरी है, ठीक है जी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद ये बोलता है कि फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको मिलेगा, वन परसेंट का मिलेगा। कब मिलेगा? जब मिनिमम ट्रांजैक्शन चार सौ की होनी चाहिए और मैक्सिमम ट्रांजैक्शन पाँच हज़ार की होनी चाहिए, आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाएगा। और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा ढाई सौ रुपये का फ्यूल सरचार्ज वेवर आप हर महीने ले सकते हो, ठीक है जी। इसके बाद एक माइलस्टोन बेनिफिट दे रखा है, बहुत खास फीचर तो नहीं है, बट ये बोलता है कि अगर आपने महीने में दस हज़ार रुपये खर्च कर लिए मिनिमम दस हज़ार रुपये खर्च कर लिए महीने में, ठीक है, जैसे मान लो अब नया महीना स्टार्ट हुआ, ठीक है, तो अगर आपने पूरे महीने में अगर दस हज़ार रुपये खर्च कर लिए तो आपको वन परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। वन परसेंट यानी उस महीने फिर आपको सौ रुपये का कैशबैक मिल जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको सौ रुपये का ही कैशबैक मिल सकता है। पता लगे आपने कहा कि जी लो जी इस महीने मैंने तो पचास हज़ार रुपये खर्च कर लिए, लाओ पाँच सौ रुपये का कैशबैक, नहीं मिलेगा। महीने में दस हज़ार रुपये अगर आप खर्च कर लेते हो कम से कम वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, तो लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का मिलेगा। ये भी नहीं कह सकते कि बारह हज़ार रुपये खर्च कर लिए तो लाओ जी एक सौ बीस रुपये का कैशबैक, नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का ही कैशबैक मिलेगा और ये हर महीने चलता रहेगा, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा डाइनिंग benefits में वो यही बोलता है कि जितने भी एच डी एफ सी bank के पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पे अगर आप डाइनिंग करते हो तो बीस परसेंट का आपको कैशबैक मिल जाएगा, ठीक है। बाकी हमने ये देख लिया कि इसकी जो ज्वाइनिंग फ़ीस है वो भी पाँच सौ रुपये है, एनुअल फ़ीस है वो भी पाँच सौ रुपये है। ये जो ज्वाइनिंग फ़ीस है ये पाँच सौ रुपये माफ़ हो सकती है अगर जिस दिन आपके पास ये credit card आया है उससे अगले नब्बे दिनों के अंदर अंदर अगर आप तीस हज़ार रुपये खर्च कर लेते हो तो आपकी ये ज्वाइनिंग फ़ीस माफ़ हो जाएगी और एनुअल फ़ीस माफ़ हो जाएगी जिस दिन आपके पास ये credit card आया है उससे अगले एक साल के अंदर अंदर अगर आप पचास हज़ार रुपये का खर्चा कर लेते हो तो आपकी ये जो एनुअल फ़ीस है ये भी माफ़ हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, एक बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, पहले जब ये credit card आता था ना, यानी एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले अगर किसी ने ये credit card लिया है ना तो उसका वो ये कंफ्यूज मत होना कि पाँच सौ रुपये आप क्यों बता रहे हो, क्योंकि अगर किसी ने एक अप्रैल 2023 से पहले अगर ये credit card लिया ना तो पहले इसकी फ़ीस जो होती थी ना, ज्वाइनिंग फ़ीस और ये आपकी जो एनुअल फ़ीस, ये मंथली बेसिस पे लगती थी, ये लगती थी उनचास रुपये के हिसाब से, यानी उनचास रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी के हिसाब से ये इसकी फ़ीस लगती थी, ठीक है। और साथ साथ ये होता था इसका फीचर कि मंथली फ़ीस आपकी माफ़ हो जाएगी, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ना कि एनुअल फ़ीस माफ़ हो जाएगी अगर आप इतना इतना खर्चा कर लोगे, लेकिन पहले चलता था कि मंथली फ़ीस माफ़ हो जाएगी अगर आप किसी महीने पाँच हज़ार रुपये का खर्चा कर लेते हो ना तो आपकी फिर मंथली फ़ीस माफ़ हो जाती थी। लेकिन अब इन्होंने हटा दिया ये सारा कुछ और अब ये वाला फीचर कर दिया कि साल की ही फ़ीस कर दी इन्होंने पाँच सौ रुपये ज्वाइनिंग और पाँच सौ रुपये एनुअल फ़ीस, ठीक है जी। तो ये इस credit card के फीचर्स थे। अब हम कंपेरिजन करते हैं, ठीक है। एक तरफ हमने क्या देखा, एच डी एफ सी bank का पेटीएम वाला ये credit card, ठीक है, ये वीज़ा वेरिएंट में आता है, ठीक है। दूसरी तरफ है एक एस बी आई का Paytm, S B I Paytm RuPay credit card, ठीक है जी। और तीसरा है एस बी आई का पेटीएम, ठीक है जी, ये है हमारा सेलेक्ट रुपे credit card, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, ये एस बी आई का पेटीएम रुपे credit card है, ये भी एस बी आई का पेटीएम रुपे credit card ही है, लेकिन ये एस बी आई का Paytm select RuPay credit card है, ठीक है जी। इसकी फ़ीस हमने देखी पाँच सौ रुपये है, इसकी फ़ीस है चार सौ निन्यानवे रुपये और इसकी जो फ़ीस है ये है चौदह सौ निन्यानवे रुपये, राइट। हमने क्या क्या देखा अभी इसके अंदर, एक बार फटाफट देखते हैं, ठीक है। एच डी एफ सी वाले में हमने देखा, एक तो मेरे को पेटीएम फर्स्ट की मेंबरशिप मिल रही है एक साल की अठारह सौ रुपये, जिसकी मेरे को वैसे फीस पे करनी पड़ती, वो वाला फीचर यहाँ पे भी मिल रहा है, ठीक है जी, सेम टू सेम, और वो वाला फीचर यहाँ पे भी मिल रहा है एकदम सेम टू सेम, ठीक है जी।
यहाँ पे मेरे को बोलता है कि तीन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। कहाँ पे मिल रहा था मेरे को? एक तो मिल रहा था रिचार्ज पे, यूटिलिटी पे, मूवीज़ पे और मिनी ऐप पे तीन परसेंट का कैशबैक। लेकिन टर्म एंड कंडीशन थी कि पाँच सौ रुपये का ही कैशबैक मैं ज़्यादा से ज़्यादा महीने में ले सकता हूँ। ध्यान से समझना, अब मेन गेम यहीं शुरू होती है। लेकिन अगर मैं बात करूं इस वाले credit card की, ठीक है, अब यहाँ पे बस इसका फ़ायदा ये है कि ये ऐसी चीज़ें हैं जहाँ मैं हर महीने खर्चा कर सकता हूँ, ठीक है। अब वापस आते हैं, ये जो एस बी आई का पेटीएम वाला credit card है, ये मेरे को, सॉरी, ये जो एस बी आई का पेटीएम वाला credit card है, ये मेरे को बोलता है कि मैं आपको तीन परसेंट का ही कैशबैक दूंगा, लेकिन मैं कैशबैक दूंगा पेटीएम मॉल पे, पेटीएम मूवी पे और पेटीएम ट्रैवल पे। यहाँ पे ये बोलता है कि अनलिमिटेड है, जितना मर्जी कैशबैक लो, कोई अपर लिमिट नहीं है। लेकिन ये कुछ खर्चे ऐसे हैं कि पेटीएम मॉल मेरे को अलग से ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी, वहाँ पे कुछ अच्छा खासा सामान मिलता नहीं है। दूसरा है पेटीएम मूवीज़, भाई देखो अगर आप शौकीन हो तब तो हर महीने तीन परसेंट के हिसाब से अच्छा खासा कैशबैक बचा लोगे, लेकिन अगर आप ऐसे हो कि कितनी ही मूवीज़ देख लेंगे तो फिर एस बी आई वाला अच्छा नहीं है। और तीसरा है पेटीएम ट्रैवल, भाई फ्रीक्वेंट ट्रैवल हो, ट्रेन से करते हो, फ्लाइट से करते हो, अगर करते हो तो, तो आपको पता है कि तीन परसेंट के हिसाब से कोई अपर कैपिंग है नहीं है, तो आप अच्छा खासा कैशबैक इस पर बचा सकते हो। लेकिन आपको लगता है कि कितनी बार ही जहाज़ में जाना है, कितनी बार ही ट्रेन की टिकटें बुक करनी है, तो ये कुछ ऐसे फीचर हैं कि आपकी नीड के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हो, मूवीज़ वूवीज़ देख लेते हो, तो एस बी आई को ऑप्ट करो। लेकिन अगर आपके खर्चे ऐसे हैं कि भाई इतना ज़्यादा इस पर ट्रैवल व्रेवल करना नहीं, मूवीज़ देखनी नहीं, फिर ऐसी चीज़ को लो ना जहां पेटीएम पे पता है कि यूटिलिटी की बिल तो भरने ही भरने हैं, रिचार्ज तो कराने ही कराने हैं, तो हर महीने कैशबैक तो कम से कम बचा लूंगा, हर महीने कम से कम पाँच सौ रुपये तो मैं बचा लूंगा। तो ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसमें तीन परसेंट का कैशबैक मिल रहा था अलग चीज़ों पे, इस पे जो आपको तीन परसेंट का कैशबैक मिलता है वो मिलता है वही पेटीएम, ये मैंने आपको दिखाया ना, पेटीएम मॉल, पेटीएम मूवीज़ और पेटीएम ट्रैवल। और ये जो चौदह सौ निन्यानवे वाला एस बी I select है, इस पर भी यही सारी चीज सेम चीज़ें मिलती है, लेकिन यहाँ मिलता है बस पाँच परसेंट का कैशबैक, ठीक है जी। इसके अलावा ये बोलता था दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, पेटीएम पे कहीं मर्जी खर्चा करो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ रुपये का मिलेगा। ये बोलता है दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, पेटीएम पे कुछ भी खर्चा करो, अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा, कोई अपर लिमिट नहीं है। ये भी सेम बोलता है दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, पेटीएम पे कहीं मर्जी खर्चा करो, अनलिमिटेड। फिर उसके बाद ये बोलता है वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, कहीं मर्जी खर्चा करो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार रुपये का मिलेगा। ये भी बोलता है वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, जहाँ मर्जी खर्चा करो, अपर लिमिट कुछ नहीं है कैशबैक की, जितना मर्जी करो। ये भी सेम चीज़ बोलता है वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, अपर लिमिट कुछ नहीं है। अब इन दोनों के तो ये इसके और इसके, यानी इसके और इसके फीचर्स तो यहीं खत्म हो गए, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, अभी दोनों की फीस बराबर ही है पाँच पाँच सौ रुपये, बस फर्क यहाँ पे आ जाता है, ये तीन परसेंट देता है, ये भी तीन परसेंट देता है, लेकिन ये ऐसी चीज़ों पे देता है जहां आप इजीली पैसा बचा सकते हो, लेकिन इसकी अपर लिमिट है, इसकी अपर लिमिट नहीं है। लेकिन अपर लिमिट तो नहीं है, लेकिन अब आप आपको ये देखना है कि भाई ट्रैवल व्रेवल अगर आपको करना ही नहीं है तो फिर भले ही अपर लिमिट नहीं है, आप कैशबैक बचा ही नहीं पाओगे। तो ये तो हमें क्लियर हो गया इन दोनों के फीचर्स। तो अब यहाँ पे इसके फीचर्स एक्स्ट्रा क्या स्टार्ट होते हैं, देखो अब इसकी फीस भले ही चौदह सौ निन्यानवे है, लेकिन इसका जो ज्वाइनिंग बेनिफिट है वो ये बोलता है कि साढ़े सात सौ रुपये का आपको सीधा सीधा पेटीएम वॉलेट में पैसा आ जाएगा। तो कहने का मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि जैसे ये credit card मेरे पास आएगा तो साढ़े सात सौ रुपये तो मेरे पेटीएम वॉलेट में ये लोग डाल देंगे, तो मेरी ज्वाइनिंग फीस तो साढ़े सात सौ रुपये पड़ी। तो आप इसको चौदह सौ निन्यानवे के हिसाब से मत समझो।
लेकिन हाँ एनुअल फीस मेरे को हर साल चौदह सौ निन्यानवे रुपये ही देनी पड़ेगी। इसके ये फीचर्स तो हैं ही हैं, जो ये लोग ये दे रहे थे, ये दे रहे थे, ये तो है ही है। इसमें आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिल रहा है। साथ में आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जो प्रायोरिटी पास होता है, मैं एक बार आपको फटाफट दिखा भी देता हूँ, ठीक है। ये देते हैं, ये रहा, ठीक है। ये इंटरनेशनल लॉन्च पे प्रायोरिटी पास नाम की एक कंपनी है, उसका ये कार्ड बनता है। देखो कुछ ऐसा दिखता है, नीचे नाम होता है, ये प्रायोरिटी पास का आपका मेंबरशिप कार्ड बन जाएगा। ये तीन फॉर्मेट में बना, बनाते हैं, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड प्लस, प्रेस्टीज। आपको ये वाली स्टैंडर्ड वाली सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन ये लोग दे देंगे। वैसे इसकी फीस निन्यानवे डॉलर है, ठीक है, यानी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इक्यासी सौ रुपये के आसपास आज के रेट के हिसाब से ये बैठती है, ठीक है। ये आपको दो साल के लिए दे देंगे, यानी इसको भी आप दो से मल्टीप्लाई कर लो, यानी ऑलमोस्ट सोलह हज़ार दो सौ रुपये की ये बैठती है, ठीक है जी। ये आपको दे देंगे। अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हो भयंकर, मतलब जाते हो आते हो, ठीक है, तो इस ये प्रायोरिटी पास करता क्या है, देखो दुनिया भर में जितने भी एयरपोर्ट्स हैं ना, वहाँ पे ये प्रायोरिटी पास के लॉन्जेस अवेलेबल है। तो अगर मान लो आप यहाँ से दुबई गए, यूएसए गए, लंदन गए, कहीं पर भी गए, तो आप वहाँ पर लॉन्जेस का एक्सेस ले सकते हो, आराम से रेस्ट कर सकते हो। आपकी फ्लाइट दो घंटे बाद है, आराम से आप लॉन्च के अंदर वेट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप फ्रीक्वेंट इंटरनेशनली इंटरनेशनल ट्रैवल करते हो तो आपके लिए फिर ये बहुत काम आ जाता है, ठीक है। साथ में ये डोमेस्टिक लॉन्च पे भी देता है, यानी साल भर में चार डोमेस्टिक लॉन्च का एक्सेस भी आपको देता है। तो ये आपका जो है ना, ये चौदह सौ निन्यानवे वाला जो कार्ड है, ये ज्वाइनिंग फीस तो सिर्फ साढ़े सात सौ पड़ रही है, एनुअल फीस चौदह सौ निन्यानवे पड़ रही है, लेकिन डिपेंड करता है ना कि आपके क्या ट्रैवलिंग के भी खर्चे हैं इंटरनेशनल या डोमेस्टिक के। अगर हैं तो फिर भाई इन दोनों को काटा मारो, ये वाला ले लो। लेकिन आपको लगता है ना इंटरनेशनल ट्रैवल करना है ना डोमेस्टिक ट्रैवल करना है और सिंपल पेटीएम पुटीएम पे ही चाहिए, तो इन दो में से सेलेक्ट करो। फिर इन दो में से भी कौन सा सेलेक्ट करो, फिर आप ये देखो कि तीन परसेंट वाला ही फीचर डिफरेंट है, यहाँ पे कैपिंग है मैक्सिमम, यहाँ कोई कैपिंग नहीं है। अगर आपके खर्चे क्या हैं फिर आप उसको देखो, भाई मूवीज़ वूवीज़ पे खर्चे हैं तो आप एसबीआई वाले को ऑप्ट कर सकते हो, पेटीएम मॉल पे खर्चा करते हो या फिर पेटीएम ट्रैवल पे खर्चा करते हो तो आप इसको चूज़ कर सकते हो। नहीं करते, आप चाहते हो पेटीएम पे जाके बिजली बिजली का बिल भर लें, रिचार्ज विचार्ज करा लें, पैसा बचा लें, तो फिर एचडीएफसी वाले को आप चूज़ कर सकते हो। देखो पूरा का पूरा ये गणित समझाने में ना बहुत रिसर्च लगती है, प्लीज़ देखो आपको भी दिख रहा होगा कि ऐसा ही नहीं कि मैं आपके सामने और एचडीएफसी के ये credit card के फीचर पढ़ दिए और जी हो गया। देखो दुनिया ऐसी ही आती है कि एचडीएफसी के ये फीचर है, मतलब वो फीचर को भी ढंग से टर्म्स एंड कंडीशन के साथ नहीं समझाते, आते हैं और उनको जितना समझ में आता है दिखता है वो बोल देते हैं और हो गया जी समाप्त credit card का ये सारा का सारा, बाकी आप देख लो, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ अच्छे से हमने डिस्कस किया और इसमें ना देखो एक एक दो दो दिन की रिसर्च लग जाती है। तो प्लीज़ अगर आपको लगता है ना कि ज़रा सा भी आपकी नॉलेज में वैल्यू एडिशन हुआ है ना, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अच्छे कमेंट्स के साथ हमें मोटिवेट ज़रूर करना। प्लीज़ मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा ताकि ऐसी और वीडियोज़ के लिए हम मोटिवेटेड रहें और आपके लिए जो है नई नई वीडियोज़ लेकर के आएँ, ठीक है। तो अभी के लिए this is the end of the video. बाकी मैं इन तीनों के जो लिंक हैं वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप अपनी सूझबूझ से तसल्ली से एनालाइज करो कि आपके लिए कौन सा credit card ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.